So now Exide Industries Limited, अब देखिए फोर सेवेंटी थ्री का प्राइस है और यहाँ पर क्यू फोर के नंबर आ चुके हैं। क्यू फोर के नंबर आपने देख लिए होंगे, लेकिन क्या ये स्टॉक है next big stock बनने वाला है मार्केट का? अगर आप देखें तो आगे की ग्रोथ जो है वो अनलिमिटेड बताई जा रही है। तो अभी अगर आप एक्साइड इंडस्ट्रीज के अंदर देखें या वगैरह वगैरह बैटरी स्टॉक्स जो है लिस्टेड, उनको भी अगर आप देखेंगे तो हायर साइड चल रहे हैं। काफ़ी सारे रीजंस है, जैसे कि ई वी है। अब ई वी देखिए, जो बैटरी आप यहाँ पर पेट्रोल गाड़ियों में लगाते थे वही अगर आप ई वी में लगाएंगे तो कोई बहुत बड़ा चेंज तो आएगा नहीं। टेक्नोलॉजी बदलेगी बैटरीज की, उसमें थोड़ा सा खर्च का इधर उधर हो सकता है। बट अगर आप देखें नेक्स्ट बिग थिंग क्या है इन बैटरी स्टॉक्स के लिए, वो ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं, बट मैं फिर भी याद दिलाना चाहता हूँ कि next big thing is a big opportunity for us. यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऑल टाइम हाई के अराउंड है, तकरीबन तकरीबन पाँच सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक घूम रहा है। ऐसे में यहाँ पर ब्रेकआउट होना है या नहीं होना है ये भी हम देखेंगे, कहाँ से होगा, कहाँ तक जा सकता है ये भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन नंबर्स पर, नंबर पर गौर करते हैं। दिसंबर से मार्च का अगर आप देखेंगे तो थ्री नाइन एट जीरो से बढ़कर फोर वन सेवन थ्री करोड़ पर यहाँ पर जो है सेल्स पहुंची है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा ही बढ़ा है, बहुत ज़्यादा नहीं पर थोड़ा सा ही बढ़ा है। यहाँ पर सितंबर में अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर क्लॉक किया था, अराउंड पाँच सौ करोड़ के अराउंड। ऑपरेटिंग मार्जिन अगर आप देखें तो मार्जिन्स को संभाला गया है, मेंटेन किया गया है। ग्यारह परसेंट से मार्जिन यहाँ पर जो है आए हैं और ऐसे ही तीन क्वार्टर हो चुके हैं ग्यारह परसेंट पर। इवन लगातार अगर आप देखें दस ग्यारह परसेंट पर मार्जिन जो है वो एक फिक्स रहता है एक्साइड इंडस्ट्रीज़ का। और स्टॉक में एक अपग्रेड आपका शायद तभी आएगा जब ये मार्जिन, ऑपरेटिंग मार्जिन जो है वो ग्यारह परसेंट से बढ़ेंगे, क्योंकि अगर आप देखें काफ़ी क्वार्टर हो चुके हैं दस से ग्यारह परसेंट पर ही मार्जिन स्टेबल है, स्टेबल है, स्टॉक भी स्टेबल रहना चाहिए, कोई फायरवर्क नहीं आया है मार्जिन के अंदर। सो that ये एक बड़ी बात रहती है। फिलहाल अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर घटा है because of tax, यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ गया है, अट्ठाईस परसेंट से क्वार्टर the quarter यहाँ पर जो है चौंतीस परसेंट पहुँच गया है। सो that यहाँ पर जो है आपका नेट प्रॉफिट जो है वो घटा है, तो ई पी एस पर हिट है टू पॉइंट थर्टी सिक्स के आगे टू पॉइंट सेवनटीन का ई पी एस है, बट हमारे लिए एक कोई बड़ी थिंग नहीं है। नेक्स्ट बिग थिंग पर हमें काम करना है और वो एक दो दिन के लिए नहीं होगी, ये बिग अपसाइड ला सकता है इन बैटरी स्टॉक्स के अंदर। ग्रोथ जो एक धीमी ग्रोथ पर ये स्टॉक चल रहे हैं ना, वो एक ग्रोथ जो है वो अचानक से उसमें एक विंग्स लग जाएंगे उन ग्रोथ के अंदर। ऐसे में जब ग्रोथ आने लगेगी इन स्टॉक्स में तो ये अपग्रेड भी हो जाएंगे, सीधी सी बात है। और ऐसे में स्टॉक के प्राइसेस भी अपग्रेड होंगे। लेकिन उस नेक्स्ट बिग थिंग के बारे में ना समझने से पहले हम देखेंगे सेल्स जो कि सालाना है सोलह हज़ार सात सौ सत्तर पर क्लॉक कर दी है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट एटीन सेवनटीन है जो कि अब तक का सबसे हाईएस्ट है।
मार्जिन्स ऑलमोस्ट हाईएस्ट पर है, इलेवन परसेंट है साल दर सालाना अगर आप देखेंगे तो, तो एक अच्छी बात है। और ग्रोथ तो है लेकिन उतनी फैंटास्टिक ग्रोथ नहीं है जिस तरीके की अब आने वाली है। तो नेक्स्ट बिग ग्रोथ आनी है सोलर, ये बहुत बड़ी बात है। सोलर हो या विंड हो, अगर आप मान लीजिए आपने घर पर सोलर पैनल लगाए, यही एक सबसे बड़ी बात है, यही तो आपको जो है एक अव्वल ला ला कर रखेगा और यहीं से एक बिग ग्रोथ की शुरुआत है। आपको सोलर पैनल दिए जाते, आप अपने छत पर लगा लीजिए, आपने लगा तो लिए, बट एक्चुअल में आपको स्टोर एनर्जी को स्टोर करने के लिए कुछ तो चाहिए होगा ना, बैटरी का ही आप यूज़ करेंगे ना। यहीं से बात पकड़ने वाली है कि जितने भी ये प्लांट लगाए जा रहे हैं सोलर के या विंड के लगाए जा रहे हैं, अब सोलर की ठीक है बिजली बन रही है, लेकिन बिजली कहीं तो स्टोर करेंगे ना, तो स्टोरेज डिवाइस चाहिए होंगे ना, बैटरी चाहिए होगी ना। So that next big thing जो है वो यहीं से है। ये सोलर प्लांट जितने भी बन रहे हैं यहाँ पर बिग बैटरीज यहाँ पर नीड है और यहीं से ग्रोथ की शुरुआत कहीं ना कहीं हो सकती है। और अभी तो शुरुआत है सोलर का। आप देखेंगे कि ये जितनी ग्यारह गीगावाट की कैपेसिटी है कंपनियों की, ये सब रिप्लेस करनी है किसमें, ये सोलर में रिप्लेस करनी है, रिन्यूएबल एनर्जी में रिप्लेस करनी है। सो that battery की आप देखिए खपत दोनों साइड से आएगी, ई वी से भी आएगी, सोलर से भी आएगी, और ये कम नहीं होगी, ये लगातार बढ़ेगी। और जितना इंडिया के अंदर पावर कैपेसिटी बढ़ेगी ना, उतनी ही बैटरी की कैपेसिटी भी बढ़ेगी, सीधी सी बात। तो बस इतनी सी ही बात है जो कि हमें समझना है। हम सोलर सोलर चिल्ला तो रहे हैं, बट हम धीरे धीरे समझ रहे हैं कि सोलर में क्या क्या काम आना है। जैसे कि सोलर पैनल स्टॉक्स वो हमारे पोर्टफोलियो में रखे होंगे तो एक बेहतरीन रिटर्न देंगे। पावर कंपनियां तो ऑलमोस्ट जो पहले करती थी बेचने का काम, वही बेचने का काम अभी भी करें, बट जो चीज़ उनको चाहिए, सोलर प्लांट लगाना है तो सोलर की जो इक्विपमेंट्स है वो तो चाहिए है ना, तो उन कंपनियों का बेनिफिट ज़्यादा होगा जिनसे वो परचेज करेंगे। सीधी सी बात है, उनको तो बेचना है। मैन्युफैक्चरिंग में जो जो सेटअप करने में जो प्लांट खर्चा होगा वो उससे आप देखिए किन कंपनियों का फायदा होगा। सोलर पैनल की कंपनियां, सोलर ई पी सी कंपनियों की नीड है और वही हमारी कंपनी में लिस्टेड भी है। और अगर आप देखेंगे ये बैटरी कंपनियां जो कि बहुत नीडेड है, सो that in बातों को समझिए। और एफ I S इस बार देखिए मार्च दो हज़ार चौबीस में हुआ क्या, यहाँ पर प्रमोटर तो सेम है, बट एफ I S देखिए thirteen point fifty seven, D I S थोड़े से कम हुए हैं, बट अच्छी बात यह है कि नंबर ऑफ शेयर होल्डर अब इंक्रीज लगातार हो रहे हैं, इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। एक्साइड ने कोई बहुत बड़ा रिटर्न नहीं दिया है, बट लोग जो एक एक सोच के साथ चल रहे हैं कि मार्केट में हमें क्या नीड है, वो लोग समझ रहे हैं और वो अपनी जगह जगह पोजीशंस बना रहे हैं नेक्स्ट बिग थिंग के लिए। तो प्लीज़ आप भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको क्या लगता है इस बारे में। एंड सेकंड लास्ट, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक चल रहा है, बट जो नेक्स्ट बिग थिंग होगी वो सिर्फ और सिर्फ यही होगा, सोलर।
यही आपका यहाँ पर जो है ना नेट सेल बढ़ाएगी, यही आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कहीं ना कहीं बढ़ाने वाला है। बस इस पर ध्यान रखिएगा। बट मैं आपको कहूँगा तीन सौ रुपये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है इस स्टॉक के अंदर, थ्री हंड्रेड रुपी एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अच्छा, यहाँ पर क्या यहाँ से ना ये स्टॉक अचानक से दौड़ना स्टार्ट कर दे, क्या हज़ार रुपये हो जाएगा? ये तो एक वैसी बात हो गई है थोड़ी सी फेंकने वाली, क्योंकि आप देखेंगे कि ग्रोथ की तो शुरुआत अभी है ही नहीं। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि लोगों ने पहले ही खरीद के रख लिया, तो ऑलरेडी काफ़ी लोग खरीद चुके हैं, क्या और खरीदेंगे? हाँ खरीद सकते हैं, ऐसे में प्राइस बढ़ेगा, पैसे फेंकोगे क्या नहीं बढ़ेगा, सीधी सी बात है। तो वो चीज़ है, बट वो फंडामेंटली इतने महंगे हो जाएंगे कि कहीं ना कहीं तो वो कसर जो है वो कहीं ना कहीं तो निकलेगी ना। वो जो एक एयर है जो आपने भर दिया वो एक टाइम पर कहीं ना कहीं निकलेगा, तो वो चीज़ आ जाती है। सो that ऐसे में क्या करना चाहिए, धीरे धीरे पैसे लगाना चाहिए, सीधी सी बात, इसमें सोचने वाली बात नहीं। आपको प्लानिंग के साथ चलना होगा, हवा हवाई बातों से बचना होगा, ज़्यादा बेहतर है। ये हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार ये लिखना आसान है थंबनेल पर, बट वो हो जाएगा ये एकदम ईजी नहीं होता, ठीक है। तो वो चीज़ है। तो अभी ऐसा कुछ नहीं हो गया है अचानक से कि विंग्स लग जाएं और उड़ जाएं, लेकिन हाँ ये कह सकते हैं कि कुछ टाइम के लिए अगर ये बात फैलती है कि भैया सोलर में नीड है, सोलर में नीड है, सो that लोग जिस तरीके से सोलर के स्टॉक खरीद के रखे थे वैसे ही बैटरी वाले स्टॉक में तो एक अचानक से बूम आ सकता है स्टॉक में, बट वो बूम किसी लायक है नहीं, तो वो चीज़ यहाँ पर रहती है। अब वो कितना काम आएगी पता नहीं, बट आप धीरे धीरे पैसे जो है वो इन्फ्यूज़ करिएगा अगर आपको ये थीम समझ में आती है। और एक थीम समझने से पहले खुद की स्टडी नीड है। मैंने तो कह दिया चलो ठीक है, बट आपका इस बात पर स्टडी करना कि कितनी बात सही है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट। एंड लास्ट, अभी क्या चल रहा है? अभी चल रहा है चार सौ बयासी रुपये पर टक्कर इस एक्साइड इंडस्ट्रीज़ के स्टॉक में, और नीचे में चार सौ चालीस almost four forty, four forty और फोर एट्टी टू, ये एक रेंज में काम कर रहा है स्टॉक, और ये काम कर रहा है ऑलमोस्ट दस दिन हो गए होंगे, जो कि कैंडल बता रही दस दिन ऑलमोस्ट, ठीक है। तो जिस तरफ भी ये लेवल टूटेंगे उसी तरफ स्टॉक चला जाएगा। चार सौ बयासी अगर टूट जाएगा तो ब्रेकआउट मिल जाएगा, ऐसे में पाँच सौ के ऊपर शायद निकल जाए, ठीक है। फोर फोर्टी टूटा तो कहीं ना कहीं गिरावट आएगी, ऐसे में आपका पॉसिबल है कि तीन सौ अस्सी के लेवल आ जाए, तीन सौ साठ के लेवल आपको देखने को मिल जाए, तो ये चीज़ है, ठीक है। क्योंकि कंसोलिडेट कर रहा है किसी तरफ तो घूमेगा, जिस तरफ घूमे उधर ही आप घूम जाना, और क्या नीचे मिले तो बाई कर लेना अगर चाहो तो।
थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट करते रहना। इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ धीरे धीरे, क्योंकि नेक्स्ट बिग थिंग आने में टाइम है। अब वो पता चला वो, वो एक वो चीज़ अलग है कि पैसे अभी इन्फ्यूज़ कर दिया लोगों ने तो वो चीज़ बढ़ेगी ना, सीधी सी बात। तो वो होगा या नहीं होगा वो तो एक तुक्के वाली बात, लेकिन हमें चलना है एक एक फॉर्मूले के हिसाब से, एक तरीके के हिसाब से, बस सीधी सी बात है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। प्लीज़ बताइए कमेंट सेक्शन में ये आपको ये थीम कैसी लग रही है, ज़रूरी है जो भी चाहे लिख दीजिए। तो आपके कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।